हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। ESIC MTS prelims exam seventh मई को होने वाली है। आपने क्वांट, रीजनिंग एंड इंग्लिश में जितना भी किया हुआ है वो इनफ है। अभी आज एंड कल ये जो दो दिन है आपको केवल फोकस करना है करंट अफेयर्स के ऊपर। मार्च एंड अप्रैल का जो करंट अफेयर्स है ना, ये आपको अच्छे से करना है क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चंस इन्हीं दो मंथ से पूछे जाएंगे। और आपके प्रैक्टिस के लिए एक Free Mock Test की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ। जब आप ये मॉक टेस्ट दोगे तो आपको ध्यान रखना है कि आप इसमें कितना मार्क्स स्कोर कर रहे हो, ये कोई मैटर नहीं करेगा। आपकी परसेंटाइल क्या आ रही है ये कोई मैटर नहीं करेगा। बस आपको ये प्रैक्टिस के लिए मैं मॉक प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो ये मॉक टेस्ट आप जाकर देना। अगर आपने ऑलरेडी पहले भी दिया हुआ है तो भी जाकर आप ये मॉक टेस्ट देना, ये कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सेवन्थ मई को एग्जाम है, तो एग्जाम में पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, किस सेक्शन को पहले करना है, किस सेक्शन को बाद में करना है। तो सबसे पहले आपका जो सेक्शन सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा उसे आपको पहले अटेम्प्ट करना है। फिर सेकेंड नंबर में जो आपका सेकेंड स्ट्रॉन्गेस्ट सेक्शन होगा उसे आपको अटेम्प्ट करना है। थर्ड नंबर में आपको आप जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन रहेगा ये अटेम्प्ट करना है। एंड फोर्थ में फिर जो सेक्शन बचता है वो आपको अटेम्प्ट करना है। जैसे कि सपोज अगर आपकी मैथ्स स्ट्रांग है, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, तो सबसे पहले आप मैथ्स आप अटेम्प्ट करो। और सेकेंड नंबर में अगर आपकी रीजनिंग स्ट्रांग है तो आप रीजनिंग अटेम्प्ट करो, उसके बाद जीएस सेक्शन अटेम्प्ट करो एंड उसके बाद इंग्लिश अटेम्प्ट करो। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसा भी करते हैं कि जीएस सेक्शन सबसे पहले अटेम्प्ट करते हैं, लेकिन आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जीएस सेक्शन अगर आप पहले अटेम्प्ट कर रहे हो और जीएस सेक्शन में हो सकता है कि आपने टेन मिनट्स टाइम दे दिया और केवल टेन क्वेश्चन ही बन पाए, तो माइंड में एक प्रेशर होने लगता है कि इतना टाइम हो गया और केवल इतने क्वेश्चंस बने हैं, जिसके कारण एग्जाम में एक नेगेटिविटी आने लगती है। तो ये आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। जीएस सेक्शन को आपको हमेशा या तो आप सेकेंड नंबर में अटेम्प्ट करो या फिर थर्ड नंबर में अटेम्प्ट करो। चलिए बात करते हैं कैटेगरी वाइज सेफ अटेम्प्ट क्या रहेगा। सबसे पहले आपको एक चीज ध्यान देना है कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस कोशिश करना है, आप मैक्सिमम क्वेश्चंस सॉल्व करो और एक क्वेश्चन के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देना। अगर क्वेश्चन आपने पढ़ा, आपको लग रहा है कि नहीं बन पाएगा, तुरंत स्किप करो, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, टाइम लिमिटेड है। Quant, reasoning, English and general awareness, her section में 25 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मैक्सिमम मार्क्स 50 रहेगा, यानी कि टोटल 200 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा और इसके लिए आपको केवल वन आवर का टाइम मिल रहा है। और यहाँ अच्छी बात यह है कि यहाँ कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, तो इसका आपको पूरा फायदा उठाना है। अगर मैं बात करूं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तो एटलीस्ट आपको टारगेट रखना है 80 प्लस का, 80 प्लस क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। अगेन ऐसा नहीं करना है आपको कि 80 अटेम्प्ट करने के चक्कर में आपने नेगेटिव मार्किंग जानबूझ के कर दी या फिर तुक्का मार दिया, ये सब आपको नहीं करना है। देखिए क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश में अगर आप मैक्सिमम अटेम्प्ट करते हो, 75 क्वेश्चंस रहते हैं, 75 में आउट, सपोज आप 70 प्लस अटेम्प्ट करते हो, 72 प्लस अगर आप अटेम्प्ट कर लेते हो तो ये इनफ हो जाएगा। उसके बाद बाकी 10 क्वेश्चंस, 20 क्वेश्चंस, 10 टू 20 क्वेश्चंस तो आप जीएस सेक्शन में जरूर कर लोगे अगर आपने जीएस सेक्शन अच्छे से किया हुआ है, तो आप इतना मार्क्स, इतना अटेम्प्ट आपके हो जाएंगे।
ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर आप आते हो तो आपको 77 प्लस अटेम्प्ट करना है। ओबीसी के लिए 75 प्लस, एससी के लिए 70 प्लस, एसटी के लिए 65 प्लस। एक सर्विसमैन अगर आप हो तो 60 प्लस आप टारगेट रखो एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स अगर आप हो तो आपको 55 प्लस की टारगेट रखनी है। देखिए, कई बार ऐसा होता है ना कि एग्जाम जब आने वाला रहता है या एग्जाम के एक दो दिन पहले मन में एक एग्जाम का डर बैठ जाता है, फियर आ जाती है, और ये सबके साथ होता है, ये बहुत नॉर्मल है, मेरे साथ भी होता था। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको एग्जाम के ऊपर फोकस करना है, रिजल्ट के ऊपर फोकस नहीं करना है। भगवत गीता में भी भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, यानी आपका अधिकार केवल कर्म के ऊपर है, फल के ऊपर नहीं। तो यहाँ आपका कर्म क्या है? आपका कर्म है आपका एग्जाम। तो आपका फोकस केवल आपके एग्जाम के ऊपर होना चाहिए, रिजल्ट क्या आएगा उसके ऊपर आपका कोई ध्यान नहीं होना चाहिए। अब देखिए, किसी को पता हो या नहीं पता हो, लेकिन मुझे पता है कि आपने इस एग्जाम के लिए अपना 100% दिया है, आपने दिन रात एक किया है, बहुत मेहनत किया है, तो आपके मेहनत का फल आपको ज़रूर मिलेगा, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। बस आपको एग्जाम सेंटर में जाना है और एग्जाम में अपना 100% देना है, फोड़ के रख देना है। तो आप सभी को एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट.